तो चलो प्यारे बच्चों देखो इस सवाल को, इसमें क्या कहते हैं कि ये बेसिकली सैटेलाइट है, दो सैटेलाइट है, वो अलग-अलग आर्बिट में घूम रहे हैं और उन आर्बिट का सेपरेशन दिया हुआ है, रेडियस दिया हुआ है। ये जो रेडियस है, ये वाली जो सेपरेशन है, this radius is basically R, और इस आर की जो वैल्यू है वो इन्होंने दिया है सेवन थाउजेंड किलोमीटर। और इससे नीचे एक छोटा सा आर्बिट है, एक छोटा आर्बिट है, ये वाला है, ये इससे नीचे है। तो ये जो आर्बिट है, अगर मैं इसको समझ रहे ना, ये जो आर्बिट है, अगर ये पूरा आर है तो ये थोड़ा डेल्टा आर, ये वाला सेपरेशन डेल्टा आर है, तो ये आ जाएगा आर माइनस डेल्टा आर, ये वाला से ये आर्बिट है, अलग अलग है। तो ये कहते हैं अगर सैटेलाइट ए और बी है, this is the satellite A and B, अगर ये यहाँ से चलते हैं तो दोबारा यहीं पर, मतलब ये जो सेपरेशन है, जैसे मान लो अगर कभी सैटेलाइट एक यहाँ है और ये वाला जो सैटेलाइट है, दूसरा वाला जो सैटेलाइट है वो यहाँ है, ठीक है ना, बी वाला यहाँ है, ए वाला यहाँ है, तो ये जो सेपरेशन है मिनिमम हो है इनके बीच, ठीक है, तो ये मिनिमम सेपरेशन है। तो इस मिनिमम सेपरेशन को दोबारा होने में कितना टाइम लगेगा वो हमें निकालना है। तो दो पॉसिबिलिटी है, एक तो पॉसिबिलिटी है जब वो सेम डायरेक्शन में सेंस ऑफ रोटेशन सेम हो, और दूसरा पॉसिबिलिटी है सेंस ऑफ रोटेशन अपोजिट हो। तो सबसे पहले इन जनरल, अगर जनरल मान लो कोई सैटेलाइट है, जनरल सोचो कि अगर कोई सैटेलाइट है जो आर रेडियस में चक्कर लगा रहा है, this is the satellite in moving in this path, the satellite है mass M and this is the basically earth है, तो ये जो है अर्थ है, तो mass of earth M E है। तो अगर आप यहाँ से देखोगे mass of earth M E है, तो जो ग्रेविटेशनल फोर्स है इनके बीच, जो ग्रेविटेशनल फोर्स है इसकी value G mass of earth mass of satellite small R का square is equal to M R omega square, M R omega का स्क्वायर यहाँ से, तो मास ऑफ सैटेलाइट कैंसिल हो गया, तो यहाँ से जो ओमेगा आ जाता है इस सैटेलाइट का वो G mass of the earth under root R की power Q. This is the basically basic formula of the omega of any satellite in R radius circular path. तो ये अब यहाँ पर दो आर्बिट था, इस आर्बिट, ये जो आर्बिट है इस आर्बिट को मैं आर वन बोल देता हूँ और इस आर्बिट को मैं आर टू बोल देता हूँ। आर वन आर टू की वैल्यू आर है, तो जो आर वन है वो आर माइनस डेल्टा आर के बराबर है, क्योंकि थोड़ा सा कम है। बात समझ में आ गया। तो यहाँ से जो अब ओमेगा, जो पहले सैटेलाइट का ओमेगा आ जाएगा, जो satellite omega of first satellite, तो omega first omega one is equal to G mass of the earth और रेडियस आर वन की पावर क्यू अंडर रूट, या मैं इसको लिख सकता हूँ जी मास ऑफ द अर्थ और radius R one, R one मतलब small R minus delta R की पावर क्यू और ये सब कुछ अंडर रूट। तो अगर मैं इसको थोड़ा और अच्छे से सॉल्व करके लिखूंगा तो जी मास ऑफ अर्थ ये, ये सब कुछ अंडर रूट रहेगा और यहाँ से तुम देखोगे कि small R minus small R, अगर यहाँ से स्मॉल आर देखो, यहाँ से स्मॉल आर की पावर क्यू अगर कॉमन ले लिए तो स्मॉल आर की पावर क्यू कॉमन लेने के बाद ये एक्सप्रेशन यहाँ वन बचेगा और ऊपर ले जाके मैं बाइनोमियल लगा देता हूँ तो one minus delta R upon R की पावर माइनस थ्री बाई टू। ये बात समझ में आ गया। तो आई होप कि ये बेह-, बेहतर तरीके से आपको क्लियर हो गया होगा। और ये ध्यान रखना ये पूरा अंडर रूट है, तो इसको ये इसमें बाइनोमियल अजम्पशन लगा दो तो ये जी मास ऑफ सैटेलाइट और रेडियस आर, तो रेडियस यहाँ आर की पावर, आर की पावर क्यू अंडर रूट और इसको जब मैं अंदर लाऊंगा तो वन प्लस हो जाएगा और three delta R upon two R, this is the omega one. ये पहले वाला जो सैटेलाइट था जो अर्थ के थोड़ा करीब था उसका एंगुलर वेलोसिटी ओमेगा। दूसरे सैटेलाइट की बात करोगे तो for second satellite, for second satellite उसका ओमेगा देखो, तो दूसरे वाले सैटेलाइट का अगर ओमेगा देखोगे तो उसका कितना आएगा, तो उसका आएगा omega two is equal to G mass of the earth और रेडियस आर टू की पावर क्यू अंडर रूट, ये वाला फार्मूला। और आर टू यहाँ आ जाएगा G mass of the earth और इसका आर टू तो आर ही है और ये अंडर रूट और ये पावर क्यू। तो this is the omega one and omega two. तो ये omega one omega two satellite. अब यहाँ से दो पॉसिबिलिटी है, अगर सैटेलाइट जो है केस फर्स्ट, यहाँ से दो पॉसिबिलिटी है, उन दोनों पॉसिबिलिटी को मैं एक बार आपको, अ, एक्सप्लेन करता हूँ। केस फर्स्ट में if satellite is sense of rotation is same, if direction of rotation is same, direction of rotation क्या है, डायरेक्शन ऑफ रोटेशन दोनों सैटेलाइट का सेम है, तो दोनों एक ही सेंस में रोटेट कर रहे हैं, मतलब ये अर्थ है और एक सैटेलाइट ये क्लॉकवाइज जा रहा, एक सैटेलाइट अगर इधर जा रहा है तो दूसरा वाला जो इससे आर पे है वो भी इधर ही जा रहा है, ठीक है। तो सेंस ऑफ रोटेशन सेम है, तो टाइम जो मिनिमम आ जाएगा तो time is equal to in general distance R पे, तो two pi capital R, time is equal to distance upon, uh, linear speed, speed of, uh, basically linear speed of first satellite with respect to second, या ये two pi R linear speed v is equal to, v is equal to होता है आर ओमेगा। तो अगर जनरल डिस्टेंस आर लिया हूँ तो omega of first with respect to second, तो ये आर कैंसिल हो गया। तो यहाँ से आप देखोगे बेसिकली प्यारे बच्चों तो टू पाई और omega sense, sense, सेंस ऑफ रोटेशन सेम है, क्लॉकवाइज है या एंटी क्लॉकवाइज, तो relative velocity of one minus two with respect to mod लगा लेते हैं यहाँ से। तो यहाँ पे तुम देखोगे इन दोनों का जो डिफरेंस आया था तो टू पाई और omega one minus omega two. अब देखो ओमेगा वन कितना था, तो ओमेगा वन था जी एम ई आर के one plus three R by two यहाँ से, तो जो ओमेगा वन था वो था जी एम ई और आर की पावर क्यू अंडर रूट, और यहाँ से तुम देखोगे यहाँ से ये, अ, one plus one plus three delta R upon R में से माइनस कर दूं दूसरे से जी एम ई आर की power cube under root omega one और ओमेगा टू, तो ये इससे ख़त्म हो जाएगा। तो फाइनली जो पहला जो टाइम पीरियड, अ, बचेगा, एक यहाँ से कॉमन आ जाएगा, तो time period in case first जो है वो आ जाएगा, कितने टाइम बाद इनके बीच का डिस्टेंस मिनिमम होगा, टू पाई ऊपर बचा और नीचे बचा जी एम ई आर की पावर क्यू अंडर रूट और ब्रैकेट में बचा ये वाला जो एक्सप्रेशन बचा वो आ जाएगा three delta R upon small R. तो this is basically the time period when the sense of rotation is same. तो जब सेंस ऑफ रोटेशन सेम है तो ये इसका फार्मूला बनेगा। और अगर मैं सभी वैल्यू इसमें रखता हूँ, mass of the earth two pi delta R की वैल्यू रखता हूँ, तो ये जो टाइम आ जाता है डेल्टा टी, टू की वैल्यू रखूँ and put all these value, put all these value, put all these values. तो अगर ये सभी वैल्यू पुट करता हूँ तो ये जो टाइम में आ जाता है वो आ जाता है फोर पॉइंट फाइव डेज। तो इतना फोर पॉइंट फाइव डेज आता है, ये इसका सोल्यूशन है। दूसरा केस ये बनता है सेंस ऑफ रोटेशन अपोजिट हो तो ये मिनिमम डिस्टेंस होने में कितना टाइम लगता है। Case two, when sense of rotation is opposite. तो अगर ये अपोजिट हो, when sense of rotation, sense of rotation is opposite, तो अगर सेंस ऑफ रोटेशन अपोजिट है तो इस अपोजिट सेंस ऑफ रोटेशन के लिए अगर आप बात करोगे तो डेल्टा टाइम मिनिमम टाइम लगेगा two pi R is equal to linear velocity of one with respect to two, linear velocity one है तो ये टू पाई कैपिटल आर मतलब ये V one plus V two, ठीक है। तो V one plus V two इसका मतलब ये हुआ कि अपोजिट सेंस ऑफ रोटेशन में तुम देखोगे तो two pi, two pi R और we one is equal to मतलब omega one plus omega two और मल्टीप्लाई कर दूं आर से तो ये आर खत्म हो जाएगा। तो जो टाइम मिनिमम लगेगा वो two pi is equal to omega one plus omega two ये। तो यहाँ से अब एक काम करो, ओमेगा वन और ओमेगा टू की वैल्यू निकालो, वैल्यू जो निकाले थे उसको हम रख देते हैं। तो इस केस में जो मिनिमम टाइम लगेगा वो टू पाई ओमेगा, तो जो पहला वाला ओमेगा निकाले थे वो कितना था भाई, तो पहला वाला ओमेगा था, देखो पहला वाला जो ओमेगा था वो G M E mass of the earth R की पावर क्यूब अंडर रूट और ब्रैकेट में था one plus three times delta R upon R और प्लस दूसरा वाला था जी एम ई आर की पावर क्यूब अंडर रूट। तो यहाँ जब इसको जोड़ोगे तो ये मिलेगा टू पाई और यहाँ से कॉमन हो जाएगा जी एम ई आर की पावर क्यूब अंडर रूट, ये सब कॉमन हो गया और ब्रैकेट में बच गया two plus two times three times delta R upon R under root. तो ये बेसिकली क्या है, this is the time period, ये जो है ये इसका आंसर है टाइम पीरियड जब अपोजिट डायरेक्शन में होंगे। तो जब अपोजिट डायरेक्शन में होंगे तो put all these value, put all these, all these value, इन सभी वैल्यू को मैं रखता हूँ तो जो टाइम आ जाता है, जो मिनिमम टाइम लगेगा, मिनिमम टाइम जो लगेगा सेपरेशन मिनिमम होने में, वो आ जाएगा ज़ीरो पॉइंट एट फोर डेज, ठीक है, इतना दिन लग जाता है ज़ीरो पॉइंट एट फोर डेज। तो this is the final solution of this problem. तो आई होप कि आपको बहुत अच्छे से समझाया होगा, मैं समझ में आ गया होगा। तो अपना बहुत ज़्यादा ख्याल रखो बच्चों, मोटिवेटेड रहो। Thanks for watching this video, bye bye, take care.